भाई साहब दाम है इकतालीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख दस हज़ार रुपये तक। और भाई जी मेनली अपने पास में टॉप क्लास में थार पार है तीन गाय, बाकी चार गाय राठी है और एक गाय ये अपने गिर और साहिवाल का क्रॉस कॉम्बिनेशन है। दूध भाई जी कम से कम ये मान के चलो बारह लीटर से लेके अठारह बीस लीटर तक, पाँच सौ किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री है।
अच्छा जी।
उसके आगे अगर कोई लंबी दूरी वाला आदमी गाय लेता है तो उसके हिसाब से किराया लगेगा।
जी।
भाई साहब तीसरे ब्यांत में ब्याई है,
हाँ जी।
शुद्ध थार पार कर है। अगर इसको सफ़ेद सुंदरी बोलें तो भी कोई अर्ज नहीं है, पूंछ के इसके सारे बाल सफ़ेद है।
सही है जी।
और नीचे भाई जी इसके बछड़ा,
बछड़ा है मेल काफ।
हाँ छः दिन की ब्याई है भाई जी, अभी पंद्रह सोलह किलो दूध तैयार है।
ओके। अच्छा अभी पंद्रह सोलह किलो तैयार है।
बिल्कुल भाई जी, अठारह उन्नीस किलो दूध की गाय है भाई।
कितने पर जाएगी?
भाई साहब तीसरे ब्यांत में ब्याएगी।
तीसरे ब्यांत में।
हाँ
समय कितना भाई अभी इसका?
भाई जी भी ले लेगी दस से पंद्रह दिन।
दस से पंद्रह दिन।
और बीस लीटर की गाय है, प्योर ब्रीड में शुद्ध थार पार कर।
सही है। दिखने में भी मालूम होता है ना? इसका रंग रूप बताता है, इसका बॉडी स्ट्रक्चर बताता है, इसका रुकने का स्टाइल बताता है कि ब्लड लाइन है कोई।
जी भाई जी, बिल्कुल भाई जी, बिल्कुल भाई जी,
और दूध बीस लीटर।
बिल्कुल भाई साहब दूसरे ब्यांत में गाभिन है,
कितना समय पड़ा भाई अभी?
साढ़े सात महीने की गाभिन है।
साढ़े सात महीने की गाभिन चेक पास।
बिल्कुल। और फर्स्ट में सबसे बढ़िया बात इसकी है, सोलह किलो दूध फर्स्ट में दिया है इसने।
ओके। अच्छा जी।
हाँ
और इस बार कितनी आशा है?
भाई जी अठारह उन्नीस किलो दूध देगी।
अठारह उन्नीस। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं आपका अपना कुलवीर सिंह स्वागत करता हूं जी आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हर दिन की तरह आज फिर से एक नई वीडियो आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुए हैं जी। और आज की वीडियो के लिए फिर से अपनी विजिट है जी ज्ञान प्रकाश जी के घर की। गांव का नाम है जी दो के एच एन, तहसील पीलीबंगा और जिला हनुमानगढ़, Rajsthan का ये एरिया जी, जहां से ये वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। रूटीन में थोड़े थोड़े समय के बाद भाई के घर से वीडियोस अपने चैनल पर आती रहती हैं। और आज की वीडियो में फिर से सामने जो आप लोग पांच गाय तो ऑन स्क्रीन देख रहे हो, पांचों की पांचों ये गाय, छठे नंबर पर ये वाली गाय और एक गाय दूसरी तरफ बंधी हुई है। टोटल सात गाय भाई सेल के लिए लेकर आए हैं, जिनमें से सभी तरह की गाय आप लोगों के लिए भाई हर बार लेकर आते हैं, जिनमें स्पेशली Desi Breed पर काम करते हैं। आगे की जो डिटेल बातचीत है वो ज्ञान प्रकाश जी के साथ करते हैं और प्रॉपर डिटेल इन सातों गायों की आगे आप लोगों के साथ बारी बारी अनुसार शेयर कर। सत श्री अकाल जी।
राम राम कुलवीर भाई जी,
राम राम जी। कैसे हो ज्ञान प्रकाश जी?
एकदम बढ़िया भाई साहब, मौज है, आनंद है,
बढ़िया चाहिए। और काम काज घर परिवार कैसा है जी?
एकदम सब खूब है भाई साहब, आनंद है।
बहुत अच्छी बात है। तो ज्ञान प्रकाश जी, सबसे पहले हर बार की तरह एक बार अपना यहाँ का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर अपने भाइयों के साथ शेयर कर दीजिए भाई।
जी भाई साहब, नाम है जी ज्ञान प्रकाश, गांव का नाम है जी दो केचन, तहसील पीलीबंगा, जिला हनुमानगढ़ लगता है जी, Rajsthan का एरिया है।
मोबाइल नंबर है जी अट्ठासी दो सौ चालीस चालीस पाँच सौ एक, सत्तासी छः सौ बानवे, नब्बे पाँच सौ एक।
सही है जी। तो ज्ञान प्रकाश जी, जैसे मैंने स्टार्टिंग की जहाँ से कि रूटीन में थोड़े थोड़े समय के बाद आपके घर पर चक्कर लगता रहता है ना जी?
जी भाई जी।
हर बार की तरह आज फिर से सात गाय लेकर आए हैं जी, सही है?
जी भाई साहब।
जिनमें से दो तीन ब्रीड मेरे को देखने को मिलेगी, सही है? कौन कौन सी ब्रीड है, क्या दूध की एवरेज है, कहाँ से लेकर कहाँ तक दाम जाने वाला है जी?
जी भाई जी। भाई साहब, दाम है इकतालीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख दस हज़ार रुपये तक। और भाई जी मेनली अपने पास में टॉप क्लास में थार पारकर है तीन गाय, बाकी चार गाय राठी है और एक गाय ये अपने गिर और साहिवाल का क्रॉस कॉम्बिनेशन है।
ओके जी, और दूध कितने से कितने तक जाएगा जी?
दूध भाई जी कम से कम ये मान के चलो बारह लीटर से लेके अठारह बीस लीटर तक,
बारह लीटर से अठारह बीस तक दूध जाएगा। इकतालीस हजार से लेकर दाम कितने तक बताया था?
एक लाख दस हज़ार रुपये तक।
एक लाख दस हजार रुपये तक, सही है जी।
हाँ जी।
गाय ब्याई हुई कितनी का है और ब्याने वाली कितनी का है?
भाई दो गाय ब्याई हुई है, पांच गाय गाभिन है, ब्याने वाली है, कुछ गाय एक दो दिन दस दिन में ब्याने वाली है और कुछ गाय महीने डेढ़ महीने में ब्याने वाली है।
सही है जी। कहने का मतलब सभी तरह की चीज़ मिलेगी, सभी तरह की गाय मिलेगी, देखने वाले भाई का मन होना चाहिए खरीदने का, और दाम पहले के जैसे वाजिब रखा गया बिल्कुल, सही है जी।
बिल्कुल। जी भाई साहब। बिल्कुल भाई साहब। एक और है, 500 किलोमीटर तक ट्रांसपोर्ट फ्री है।
अच्छा जी,
उसके आगे अगर कोई लंबी दूरी वाला आदमी गाय लेता है तो उसके हिसाब से किराया लगेगा।
सही है जी। कहने का मतलब 500 किलोमीटर फ्री रहना ही रहना है, जो भाई आगे दूरी से खरीदेगा तो आगे का वो किराया उसमें एडजस्ट हो जाएगा, सही है जी।
जी। बिल्कुल भाई साहब।
तो भाई ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, एक एक करके गाय चलाते हैं, साथ में बात।
जी भाई साहब।
हाँ जी दोस्तों, बातचीत काफ़ी होगी जी, इससे आगे एक एक करके गाय आप लोगों को चलाकर दिखाएंगे। और पहले नंबर पर ये गाय आप लोगों के सामने आ चुकी है जी। छोटी हाइट की गाय है जी, ज़्यादा ऊंचा कद काठ नहीं है इसका, छोटी हाइट में रखना चाहूँगा मैं इसे, जैसा इसका कद काठ है। लेकिन जो अगर ब्रीड की बात की जाए, इसकी बॉडी स्ट्रक्चर की बात की जाए, इसकी स्किन की बात की जाए, वो बहुत शानदार है। बाकी स्वभाव आप लोगों के सामने है। ज्ञान प्रकाश जी डिटेल बताते जाइए भाई, क्या डिटेल है जी?
भाई साहब दूसरे ब्यात में गाभिन है।
दूसरे ब्यांत में ब्याने वाली है अभी,
हाँ जी, साढ़े सात महीने की गाभिन है।
साढ़े सात महीने की ज्ञापिन चेक पास, सही है जी।
हाँ बिल्कुल प्योर थार पारकर है, ब्रीड में कोई कमी नहीं है। इक्कीस एक सौ बासठ के सीमन से प्रेग्नेंट है।
इक्कीस एक सौ बासठ सीमन आगे इसको लगा हुआ है।
बिल्कुल भाई जी।
और भाई साहब आप तो हम लोगों ने देख लिया, थोड़ा सा चलाते रहिए साथ में। दूध कितना मानते हो भाई, कितना देगी ये?
जी भाई जी। भाई साहब फर्स्ट में दिया बारह लीटर दूध, अब की बार दे देगी चौदह पंद्रह किलो दूध मौज से।
अच्छा जी, चौदह पंद्रह किलो गारंटी वाला, साढ़े सात महीने की ज्ञापिन चेक पास, सही है जी।
जी भाई जी। जी भाई जी।
और आगे सीमन सेक्सड तो नहीं लगा, नॉर्मल लगा है ना?
बिल्कुल भाई जी। नॉर्मल लगाए भाई जी।
ओके सही है जी।
जी।
और क्या दाम कर रहे हो भाई इसका फिर?
भाई साहब पचहत्तर हज़ार रुपये की देनी है, हाँ ना,
सेवेंटी थ्री थाउजेंड, पिचहत्तर हज़ार, सेवेंटी फाइव थाउजेंड दोस्तों दाम रखा गया है।
पचहत्तर हज़ार रुपये।
मान सम्मान कोई मौके पर?
बिल्कुल भाई जी, कर देंगे। बाकी बछड़ी में कोई कमी नहीं है, hundred to hundred pure breed में है।
अच्छा जी, सही है जी, ओके। बाकी दोस्तों कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर है, पहले स्टार्टिंग से लेकर एंड तक वीडियो देखिए, बाद में भाई के साथ बात कीजिए। जो गाय पसंद आती है स्क्रीनशॉट सेंड कीजिए। इससे आगे दूसरी गाय दिखाते हैं।
जी भाई, भाई जी।
इससे आगे दूसरे नंबर पर दोस्तों गाय एक और आ गई जी आप लोगों के सामने। पहले ब्रीड क्वालिटी और बॉडी स्ट्रक्चर और ख़ास तौर पर गाय का कद काठ एक बार देख लीजिए कितना का शानदार है। साथ में डिटेल भाई से जानते जाएंगे। हाँ जी ज्ञान प्रकाश जी, क्या डिटेल है भाई इसकी?
भाई साहब तीसरे ब्यांत में भी आएगी।
तीसरे ब्यांत में।
हाँ
समय कितना भाई अभी इसका?
भाई जी भी ले लेगी दस से पंद्रह दिन।
दस से पंद्रह दिन।
और बीस लीटर की गाय है, प्योर ब्रीड में, शुद्ध थार पार कर।
सही है, दिखने में भी मालूम होता है, है ना, इसका रंग रूप बताता है, इसका बॉडी स्ट्रक्चर बताता है, इसका रुकने का स्टाइल बताता है कि ब्लड लाइन है कोई।
जी भाई जी, बिल्कुल भाई जी, बिल्कुल भाई जी,
और दूध बीस लीटर।
बिल्कुल भाई जी।
और स्वभाव दोस्तों आप लोगों के सामने, उसमें कोई दो राय नहीं है। और क्या दाम भाई इसका रखा गया जी?
कुलवीर भाई जी एक लाख दस हज़ार रुपये की गाय देनी है।
एक लाख दस हजार। आज वाले पूरे लॉट में सबसे ज्यादा दूध और सबसे ज्यादा जो दाम है वो इसी गाय का रखा गया है। सही बात है भाई?
बिल्कुल भाई जी।
सही है जी। बाकी
देखो चीज चीज का दाम रखा जाता है भाई जी, मुंह से बोलती है गाय भी हाँ मैं इतने की हूँ।
सही है जी। बाकी दोस्तों आप लोगों के सामने उसमें कोई दो राय नहीं, किसी तरफ से कोई कमी नहीं। जैसे मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि भाइयों इधर आओ, अपनी तसल्ली करो, फिर लेकर जाओ। सही बात है ज्ञान प्रकाश जी?
बिल्कुल भाई जी, आओ रहो, रहने खाने की फुल व्यवस्था है, कोई टेंशन नहीं है।
सही है जी,
विजिट करके देख के लेके जाओ तो तसल्ली भी होती है आदमी को।
सही बात है जी। ओके जी, ले जाइए, बांधिए। इससे आगे तीसरी गाय ले आइए।
जी भाई जी।
इससे आगे तीसरे नंबर पर दोस्तों गाय एक और आ गई जी आप लोगों के सामने। एक बार रंग रूप और बॉडी स्ट्रक्चर इसका भी देख लीजिए। कद काठ में भी अच्छी गाय है और खास तौर पर अडर की तरफ देखिए, बहुत साफ सुथरा अडर है। ज्ञान प्रकाश जी क्या डिटेल है जी?
भाई साहब तीसरे ब्यांत में ब्याई है,
हाँ जी,
शुद्ध थार पार कर है। अगर इसको सफ़ेद सुंदरी बोलें तो भी कोई हर्ज नहीं है। पूंछ के इसके सारे बाल सफ़ेद है।
सही है जी।
और नीचे भाई जी इसके बछड़ा।
बछड़ा है मेल काफ।
हाँ छः दिन की ब्याई है भाई जी।
ओके।
अभी पंद्रह सोलह किलो दूध तैयार है।
अच्छा, अभी पंद्रह सोलह किलो तैयार है।
बिल्कुल भाई जी, अठारह उन्नीस किलो दूध की गाय है भाई साहब।
कितने पर जाएगी? अठारह उन्नीस।
हाँ
अडर की तरफ से बहुत साफ सुथरी है, है ना?
बिल्कुल भाई जी।
आंचलों का साइज गैप एक समान है।
अडर स्वभाव, बच्चा बूढ़ा कोई दूध निकाले कोई बैठे कोई मतलब नहीं है गाय को लात मारना करना,
सही है, बाकी धूप में शाइन बहुत अच्छी कर रही है, इसका कलर थोड़ा डिफरेंट है जैसे आप बोल रहे थे, है ना।
जी भाई जी।
और बाकी दोस्तों आप लोग ना पूंछ के बाल भी करीब से देखिए कि कितने मुलायम है, देखने में आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। क्या दाम रखा भाई इसका?
भाई साहब पचानवे हज़ार रुपये की दे देंगे।
नाइन्टी फाइव थाउजेंड, पिचानवे हज़ार।
हाँ जी बिल्कुल भाई जी।
ओके जी, ले जाइए जी, बांधिए। इससे आगे गाय चौथी ले आइए। इससे आगे दोस्तों चौथे नंबर पर एक और गाय आप लोगों के सामने आ गई जी। एक बार ब्रीड क्वालिटी और इसकी शारीरिक बनतर, इसका बॉडी स्ट्रक्चर देख लीजिए कि दिखने में कितनी परफेक्ट गाय है।
अच्छा
ज्ञान प्रकाश जी डिटेल बताते जाइए भाई।
भाई साहब दूसरे ब्यांत में गाभिन है,
कितना समय पड़ा भाई अभी?
साढ़े सात महीने की गाभिन है।
साढ़े सात महीने की गाभिन चेक पास।
बिल्कुल। और फर्स्ट में सबसे बढ़िया बात इसकी है, सोलह किलो दूध फर्स्ट में दिया है इसने।
ओके अच्छा जी।
हाँ
और इस बार कितनी आशा है?
भाई जी अठारह उन्नीस किलो दूध देगी।
अठारह उन्नीस।
आज अगर कोई खरीदता है तो पचपन हज़ार रुपये की दे देंगे।
आज पचपन हजार दाम रखा गया है।
और एक बात बताऊं, डेढ़ दो महीने इसके ब्याने के रहे हैं, लेकिन अभी भी लीटर लीटर दूध दे रही है, ड्राई नहीं हुई, बिना बच्चे के भी दूध देती है।
अच्छा, दूध अभी भी दे रही है।
बिल्कुल लीटर लीटर दूध दे रही है।
बाकी दोस्तों स्वभाव और धार आप लोग सामने देख सकते हो, बिना बच्चे के लीटर लीटर दूध अभी दे रही है और साढ़े सात महीने की गाभिन है भाई बता रहे हैं।
बिल
ऐसी गाय हर दिन देखने को नहीं मिलती। और आज का दाम जो इसका रखा गया जी वो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड, पचपन हजार।
बिल्कुल भाई बिल्कुल भाई। राठी राठी का सबसे रेयर ब्लड होता है ये।
सही है,
ये गाय बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगी।
ओके जी, ले जाइए जी, बांधिए गाय। इससे आगे अपनी पांचवी ले आइए।
जी भाई जी।
इससे आगे दोस्तों पांचवें नंबर पर गाय एक राठी गाय और आ गई जी आप लोगों के सामने। ब्याई हुई गाय है, कद काठ में भी अच्छी है, अडर की तरफ से आंचलों की तरफ से अच्छी शानदार है, मुट्ठी वाला पूरा आंचल लगा हुआ है, साइज में बढ़िया है। बाकी बच्चा भी आप लोगों के सामने जो गाय के पास बंधा हुआ मेरे हिसाब से बछड़ा है, मेल काफ। हाँ तो ज्ञान प्रकाश जी क्या डिटेल है भाई इस गाय की?
बछड़ा है भाई जी। भाई साहब दूसरे ब्यांत में ब्याई है।
दूसरे ब्यांत में कब की ब्याई है जी?
भाई साहब ब्याई को हो गई आज लगभग ये मानो आठ नौ दिन।
आठ नौ दिन की ब्याई।
हाँ
और बच्चा बछड़ा है मेल काफ, और स्वभाव ऐसा कि हर दिन देखने को नहीं मिलता।
बच्चा बछड़ा है भाई साहब। भाई साहब बच्चा बूढ़ा कोई बैठ के दूध निकाले गाय के पाँव पकड़ के बैठा रहे गाय नहीं हिलेगी।
सही है जी। और दूध कितने का वाली है भाई?
भाई साहब अभी पंद्रह सोलह किलो दूध तैयार है बछड़ी के नीचे।
अच्छा, अभी पंद्रह सोलह किलो रेडी है।
हाँ
देगी कितना?
भाई जी सोलह सत्रह किलो दूध मौज से देगी, आगे अगले की सेवा पे है।
भी पंद्रह लीटर गारंटी वाला रहना ही रहना है जी।
बिल्कुल बिल्कुल भाई जी।
सही है। बाकी देख रेख अच्छी होनी चाहिए, इसमें ये एक शर्त जरूरी है।
हाँ जी
देख रेख आदमी अच्छी करे, जो लेकर जाएगा वो खाना दाना अच्छा दे इसे।
बिल्कुल भाई। भाई जी खाएगी तो दूध देगी, अगर नहीं खिलाएगा और नहीं खाएगी तो दूध नहीं देगी।
सही है। क्या दाम रखा भाई?
भाई साहब बावन हज़ार रुपये की दे देंगे।
फिफ्टी टू थाउज़ेंड, बावन हज़ार फुल एंड फाइनल।
हाँ। भाई फुल एंड फाइनल वाला दाम है, बाकी गाय को देख के बताओ, कोई भी कमी, किसी भी एंगल से कोई कमी हो गाय में तो बताओ।
सही है जी, ले जाइए भाई, बांधिए। इससे आगे गाय छठे नंबर पर एक और ले आइए जी।
जी भाई जी।
इससे आगे छठे नंबर पर दोस्तों एक और गाय आप लोगों के सामने आ गई जी। बॉडी स्ट्रक्चर और कद काठ इसका भी देख लीजिए आप लोगों के सामने है। वजन में थोड़ी सी कहीं ना कहीं कमी ज़रूर इसमें दिख रही है। बाकी ज्ञान प्रकाश जी से डिटेल जानते हैं, सब आओ आप लोग एक बार देख लीजिए। हाँ जी ज्ञान प्रकाश जी, ओके ओके जी।
भाई जी राठी गाय है, शुद्ध राठी, तीसरे ब्यांत में ब्याने वाली है।
कितना समय पड़ा भाई अभी?
अभी भाई जी ले ले छः सात दिन और।
छः सात दिन।
हाँ अडर एच एफ गाय की तरह है इसका।
और स्वभाव भी बहुत प्यारा भाई है ना।
भाई बहुत सीधी गाय है, मारने वाली गाय नहीं है, बच्चा बूढ़ा कोई दूध निकाले लेकिन कोई दिक्कत नहीं है।
और एक बात और है इसमें जो मेरे को दिख रही है कि इसकी स्किन बिल्कुल मुलायम है, पतली चमड़ी वाली है,
भाई जी बिल्कुल पतली चमड़ी की है, दूध वाली गाय है।
दूध वाली गाय की जो मेन तौर पर निशानी रहती है।
बिल्कुल भाई सोलह सत्रह किलो दूध मौज से देगी गाय।
और कित सोलह सत्रह किलो।
बिल्कुल भाई जी।
और क्या दाम रखा भाई इसका?
भाई साहब इकतालीस हज़ार रुपये की दे देंगे।
फोर्टी वन थाउजेंड, इकतालीस हजार फुल एंड फाइनल।
हाँ जी। जी भाई जी।
सोलह सत्रह लीटर दूध, इकतालीस हजार दाम। आज की वीडियो में सबसे सस्ते दाम वाली यही गाय है,
सबसे सस्ते दाम वाली गाय और सबसे सीधी।
सबसे सीधी और शांत है ना जी।
बिल्कुल भाई जी।
ओके जी, ले जाइए भाई, बांधिए। अंत में अपनी जो सातवीं गाय रहेगी जी वो ले आइए इससे।
जी भाई जी।
इससे आगे सातवें नंबर पर दोस्तों एक और गाय आप लोगों के सामने आ गई जी। क्वालिटी देखते जाइए, गिर में क्रॉस ब्रीड में ये पड़ती है, गिर और साहीवाल क्रॉस में। ज्ञान प्रकाश भाई क्या डिटेल है जी?
बिल्कुल भाई। भाई साहब तीसरे ब्यांत में भी आएगी।
कितना समय लेगी जी अभी?
भाई जी अभी ले लेगी सात आठ दिन।
सात आठ दिन।
हाँ।
और दूध कितने के वाली है भाई?
दूध भाई जी कम से कम सोलह सत्रह किलो दूध देगी गाय।
सोलह सत्रह किलो आपका मानना है।
हाँ।
और स्वभाव अच्छा है?
स्वभाव भाई जी ये लो
हाँ जी, अब दोस्तों स्वभाव देख लीजिए एक बार।
ये लो।
सही बात है जी, सही बात है। आज तो ज्ञान प्रकाश जी लगभग लगभग बात करूं सभी की सभी गाय बहुत शानदार स्वभाव वाली है ना।
भाई जी अपनी सारी गाय, कोई गाय मारने वाली है ही नहीं, सभी शांत स्वभाव की गाय है।
अच्छी बात है जी।
हाँ।
और दूध कितना बता रहे थे आप?
भाई सोलह सत्रह किलो दूध मौज से डालेगी।
सोलह सत्रह।
हाँ सेवा करने वाले बंदे में दम होना चाहिए, गाय दूध से पीछे नहीं हटेगी।
ओके, और दाम क्या रखा भाई?
भाई जी पैंतालीस हज़ार रुपये की देंगे।
फोर्टी फाइव थाउजेंड, पैंतालीस हज़ार full and final।
हाँ। Full and final. धार नरम रहेगी, थन बहुत सुंदर लगा हुआ है, गाय में किसी प्रकार से कोई कमी नहीं है।
सही है जी, सही है। बाकी जो चीज़ है सामने है। बाकी सभी भाइयों से विनती हर बार करते हैं कि भाइयों समय निकालो, इधर आओ, अपनी तसल्ली करो, लेकर जाओ।
बिल्कुल विजिट करके लेके जाओ तो आदमी खुश होता है, कल को उसके साथ में आने वाले कस्टमर भी खुश होते हैं। एक आदमी अगर एक गाय लेके जाएगा तो चार आदमी नए लेके आएगा।
सही है जी, सही है। ले जाइए जी, बांधिए। अब आप आ जाइए कैमरे के सामने, चंद बातें आप भी कर लेते हैं।
बिल्कुल भाई जी।
हाँ जी, तो ज्ञान प्रकाश जी, ये होगी आज वाली अपनी गायों की डिटेल। सात की सात गाय चलाकर दिखा दी।
जी भाई जी। जी भाई जी।
सही है जी, देखने वाले भाइयों के साथ डिटेल शेयर कर दी।
जी भाई जी।
अगर इन सात गायों के अलावा कोई भाई बाहर से कुछ गाय खरीदना चाहता है तो उसके बारे में क्या विचार है जी?
भाई जी यहाँ पे आए, विजिट करे, अगर बाहर से अगर आदमी कोई नीड होगी तो घूम फिर के फील्ड में से दिलवाएंगे, अच्छी गाय दिलवाएंगे।
जैसी कहने का मतलब ज़रूरत है वैसी गाय मिल जाएगी।
बिल्कुल भाई जी। हाँ, नीड के अकॉर्डिंग सब कुछ अवेलेबल है।
बाकी ऑनलाइन ऑफलाइन सुविधाएं रहती रहती हैं ना जी।
बिल्कुल भाई जी।
जैसे कोई भाई खरीदना चाहता है वो उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है।
जी भाई जी।
सही है जी। तो अंत में एक बार एड्रेस और कॉन्टैक्ट भाई रिपीट कर दो।
भाई जी नाम है जी ज्ञान प्रकाश, गांव का नाम है जी दो केचन, तहसील पीलीबंगा लगती है, जिला हनुमानगढ़ लगता है जी, Rajsthan का एरिया है। मोबाइल नंबर है जी अट्ठासी दो सौ चालीस चालीस पाँच सौ एक, सत्तासी छः सौ बानवे, नब्बे पाँच सौ एक।
ओके जी, धन्यवाद भाई, अच्छा लगा बातचीत।
राम राम भाई जी।
राम राम जी।